नमस्कार फ्रेंड्स, दिस इज़ सुप्रिया. तो चलिए हम अपनी आज kitchen की मसालेदानी वाली ड्रॉ क्लीन करते हैं। आप कैसे करते हैं, मैं जैसे कर रही हूँ वैसे मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। तो ये कितनी गंदी हो गई है, ड्रॉर भी गंदी हो गई है, तो मुझे इसकी deep cleaning करना आज बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले मैंने ये जो एक मैट लगाते हैं हम अपने ड्रॉर में, उसे रोल करके मैंने उठा लिया है ताकि उसका कचरा इधर उधर और नहीं फैले। और एक सूखे माइक्रोफाइबर क्लॉथ से मैं ड्रॉर को क्लीन कर रही हूँ, पोंछ रही हूँ। अब मैंने यहाँ इस लिक्विड सोल्यूशन को स्प्रे किया है, ये मेरा होममेड लिक्विड सोल्यूशन है। इसमें मैंने थोड़ा विनेगर, पानी और डिश वॉश ऐड करके बना के रखा हुआ है। अब इससे मैं इसको फिर से पोंछूँगी। गीला जो मैंने अभी स्प्रे किया था उसको मैं इससे वापस पोंछ रही हूँ और फिर सूखे कपड़े से मैंने इसे पोंछा है। अब ये यूटेंसिल्स जो हमारे हैं, अब इसको मैंने मांझ लिया है और अब इसे मैं वापस से माइक्रोफाइबर, दूसरे माइक्रोफाइबर क्लॉथ से इसे बिल्कुल सुखा रही हूँ, अच्छे से पोंछ रही हूँ ताकि इसमें पानी के ट्रेसेस नहीं रहे। तो ऐसे करके यहाँ पे मैं ये जो प्लास्टिक वाली भी एक मसालेदानी का कंटेनर रखती हूँ, क्योंकि मुझे स्टील का अभी इस साइज़ में मिला नहीं है, अप्रोप्रिएट मुझे यही साइज़ चाहिए मेरे ड्रॉर में, क्योंकि अब इतनी जगह है जिसमें मैं ये चावल, रायता, सैलेड वगैरह के लिए जो मसाले रखती हूँ वो वाली भी मैंने अच्छे से पोंछ ली है। अब मैं एक ऐसा कैरेट लेकर, ये हमेशा मैं मेरे पास एक्स्ट्रा रखती हूँ, सब्ज़ी वाले भैया से ये मैंने लाकर रखा हुआ है, उसमें मैंने ये सारे जो मैंने पोंछ के रखे थे ये यूटेंसिल्स, मसालेदानी सारी मेरी तीनों जो है, अब मैं इसे थोड़ी सी धूप लगाऊंगी। तो मैं इस कैरेट में ये उठाकर लेके जाऊंगी मेरी टेरेस पे, बालकनी में, और इसमें थोड़ी सी धूप लगाऊंगी ताकि ये और अच्छे से डिसइनफेक्टेंट हो जाए। तो ये यहाँ पे मेरा जो हैंगर वाला रॉड है उस पर मैंने मेरे मैट को भी अच्छे से धो के टाँक लिया है ताकि ये भी धूप से सूख जाए। और ये मेरी बालकनी में मैं मैंने इसे ये जो नीचे शू रैक वाला एक एरिया होता है ना हमारे हैंगर स्टैंड पे, उस पर मैंने ये कैरेट को प्लेस कर दिया है। तो अच्छे से मेरा सब मटेरियल्स वगैरह सूख गया है और अब मैं वापस इसको ड्रॉर में प्लेस कर रही हूँ। और ये मेरी जो कॉन्डिमेंट्स की मसालेदानी है और मेरे पाउडर्स की जो मसालेदानी है, दोनों को मैंने प्लेस कर लिया है। अब मैं इसमें लगाऊंगी एक ऐसे टिश्यू पेपर। इससे क्या होगा, जब भी ये गंदी होगी तो आप टिश्यू पेपर इजीली उठा के थ्रो कर दीजिए। और अब हम यहाँ पे मैं हमारे जो इंडिविजुअल कंटेनर्स हैं ये मैं अच्छे से पोंछ रही हूँ और पोंछ के मैं इनको रिफ़िल कर रही हूँ। जैसे ये तेज़पत्ता और सूखी लाल मिर्च और ये सब इसमें थोड़ी कम हो गई थी तो मैं इन्हें और फिलअप करके स्टोर करूँगी, क्योंकि सारे छोटे छोटे कंटेनर्स तो खाली हुए नहीं थे तो मैंने सारे को तो इनको मांजा नहीं है, बस मैं इन्हें पानी से के गीले कपड़े से पोंछ कर और इनमें मैं फिर से मसाले स्टोर कर रही हूँ और जो बिल्कुल एम्प्टी हो गए थे उसे मैंने मांझ के सुखा लिया है। तो इस तरीके से ये हाँ ये सब आप कॉन्डिमेंट्स और ये ट्रांसपेरेंट जार्स में रखिए तो ये इजीली विजिबल भी रहते हैं। अब मैं एक यहाँ पे टिप दूँगी कि हल्दी पाउडर को जो हम अपने मेन कैनिस्टर में स्टोर करते हैं तो मैं यहाँ पे ये स्टील के कंटेनर्स में स्टोर कर रही हूँ। तो हल्दी को हमेशा पैकेट के अंदर ही रखें पाउडर को, नहीं तो आपका थोड़ा टाइम में डब्बा पीला पीला सा होने लग जाता है। तो इसीलिए हल्दी को मैं इसमें से नहीं निकालती हूँ, बाकी लाल मिर्च और धनिया और हल्दी वगैरह मैंने सब इनमें रिफ़िल कर लिया है। और ये अब मेरे फॉइल्स वगैरह हैं, ये इनको भी सबको मैंने पहुँच के वापस से अरेंज कर दिया है जगह की जगह। ये फॉइल्स वगैरह भी मैं इसी रैक में ही रखती हूँ, इसी ड्रॉर में, ताकि इजीली एक्सेसिबल रहे। वो मेरी हींग की डब्बी है, क्योंकि मसालों के साथ हमेशा चाहिए तो मैं वो भी इसी में ही रखती हूँ। अब देखिए, मैंने अभी आपको हाथ लगा के बताया कि अब इस ड्रॉर में ऊपर ज़रा भी जगह नहीं है जो कि मेरी वेस्ट हो रही है। जितनी जगह थी मैंने पूरी जगह को यूटिलाइज़ कर लिया है। ऊपर अब इतनी जगह इसमें है ही नहीं कि जो कि हम वेस्ट कर सकें। तो अभी वापस से मसालेदानी को मैंने बंद कर दिया है और हमारा ये ड्रॉर बिल्कुल स्पार्कलिंग क्लीन हो गया है। तो ऐसे ही और आइडियाज़ के लिए सब्सक्राइब करिए, फॉलो करिए मेरे चैनल को। अगर आपको मेरे आइडियाज़ अच्छे लगते हैं तो उनको शेयर करिए। Thanks for watching.